आप देख रहे हैं सांडेश्वर महादेव मंदिर का यह प्राचितम इस्तान और उदेपुर के अशोग नगर शमचान मौक्ष मार्क के पास में ही यह मंदिर इस्ती थे और किता प्राचिन है आप इन कला करतियों के बादियम से ही पता लगा सकते हैं कि कितना प्राचिन सेमेटनी कुछ नहीं और बहुत ही खूब सूरती के साथ आज भी खड़ा है और इस तरह पूरा मौक्ष मार गए और उस तरह भी एक बहुत बड़ी कुंड़ भी मनी हुई है तो आप देख पा रहे हैं कितना खूब सूरत सा मंदीर कितना अच्छा मंदीर हमारी संसकति हम इस जहां तक दिखाई देरी है सोल्वी सताबदी के मध्य धिकाई देरी- पंदर्वी और शोल्वी सताब्दी के माद्ड यह नांधी है बनावा बहुत ही कुप सुर्ष प्राचीन मंदिर चलिए और भी बहुत सरे दर्शन और भी है यह भी एक मंदिर और पाग यह ँज़ां तो काफी पुराना और प्राचीन मंदिरों में से एक है सांडेश्वर महादेव मंदिर तो ये है भगवान बोलेनात का प्राचीतनम मंदिरे में से एक सांडेश्वर महादेव मंदिर यहां कि आप कलाकरती को देखिए उस जमाने के पीलर को आवे कि कितने बड़े बड़े पीलर है तो प्रभु का मंदिर है यहां पर भी एक शिवलिंग कितना खुबसूरत मंदिर है उस जमाने में दीए भी लिखी हुई है पास में प्राचीन भावडी है तो हिंदू धर्म कितना पुराना है आप जानते हैं बहुत ही प्राचीन और प्राचीतम है बहुत ही प्राचीन धर्मों में से एक हमारा हिंदू सनातन धर्म है देखिए बावडी देखिए आप यह हिंदू समाज की शेली का बहुत बड़ा उधारन है उस जमाने की यह प्राचीन भावड्या आज भी हमारे नगरों की शौबा बढ़ा रही है और ये प्राचीर मंदीर आज भी दल बक्तों के लिए दसुन रही है तो भगवान बोले नाथ सांडेश्वर महादेव मंदीर बहुत ही कुपसुरत मंदीर है आज हमें धर्म की रक्षा करने के लिए सभी सनाथनियों को एक लाब बंध होकर संकल्प करना होगा कि हमें अपने धर्म की श्थक्ति को बचाना है संसकती दिवस पर दो हम बात करते हैं बड़ी-बड़ी लेकिन आज हमें बहुत कुछ करने की अवशक्ता हूँ हर आदमी अपरी जिम्मेदारी को समझेगा तो मुझे लग रहा हमारी संस्कति को हम और भी ज्यादा अच्छा बचात पाएंगे इसी संकल्प के साथ दीखिए सभी साथी जो है स्वेम साफ सपे कर रहे हैं बावडी के आधवास सभी वरिष्ट भी मौजूद है और यह बावडी लिए संसकति से परिपून हमारा उदेपूर शहर है एक प्राचिन शेरों में से विश्व की सबसे प्राचिन धुरोहरे यहीं है और प्राचिन प्राचिन सभ्यताय हमको या देखने मिलती है तो इतिहासिक बातों के सिनल लेगे किया हमारे मेवार की संसकति क्योंकि पूरे वीश्व में भारत एक और मेरstep की अलगी अनुखी पैचान रखता है देखो क्या है मेवार भारत में चोटा रूप में हो गया है पहले अफगानिस्तान तक भारत था यह आँए आसबास के तो उस वक्त इतना बड़ा फिलाव में था दिरे दिरे मतले क्या है का अलग-अलग बनते गए लेकिन अपने भारती जो बपारावल के ताइम से उससे पहले जर्लिए यह महाराना पर्ताब राणा सांगा इनके समय और उनके पूराने जो थे अपने को मेवार में जो एकलिंगनात का जो मंदिर है पहले विकरमादिति नहीं कर दिकामा अन से विकरमादिति मोर्य थे इनसे पहले चंद्रकुप्त मोर्य थे ज्यारी शदी में मतल़कि आज भी हम देखें कि धरोर है हमारी खंडर पड़ी हुई है तब कैसा मन होता है हम अपनी धरोर के लिए क्या कर सकते हैं सित्र साल जो भारत सरकार आजाद हुआ और उसके बाद में सित्र साल जो कोंग्रीस की सरकार रही उसके अंदर मंडले क्या है जिवेड कर ते हुए उसमें जिन मंदित अनुरी इतने में इसके फीटतार और्ट जिन मंदिरत्त्य केढ़ êtes अब भी वर्तमान में 2014 के बाद में जो नर्दाजी मोदी साब का मतलब क्या है कारेक काल खंड आया हम उसके अंदर दर्म के परती और जो पुरातत विपाग के जो मंदिर हैं उनके परती बहुत जागरती आई और लोगों के अंदर ये भावना होई का मतलब क्या है कि सरकार क का मुख्या जो होता है सरकार क का मुख्या जो होता है उस मुख्या के अनुसार अधर सरताएं और देश इंदर मतलगा है उसको वीराठ को नी को फोलो करते आ ça करते हैं वैसे व्यांतिक शेतर में आज अझा पूरे विस्व में फोलो करें जा रहा है तो उसमें ये कहना चाहते हैं कि अचली के समय पूरा ने जागरन हुआ था लेकिन कहीं रूका लेकिन अभी पूराण जागरन हो रहा है ये कैसा थे जिसमें विख्यात थे जीवित रखने के लिए और हिंदु धर्म के लिए उन्होंने जो जो कदम उठाए बहुत भाध दनेवाद आप जानते हैं कि हिंदु संसकति और हिंदु परंपरा और हिंदु के पारनपरिक मंदिर को तोडने का का इता है प्रश्चा कि बाहर से आये जितने भी आकरमाणी थे उन्हों प्रयाज के लेकिन आज भी हमारा हिंदुस्तान खड़ा है आज में अमारी संस्कति खड़ी हुई है और संस्कति का उदारन हमारा चीक-चीक कर हमाने मंदीर देते हैं कि हिंदु सनातन पर हज़ारों वर्ष पुराना है और प्राचित हम है तो देखो तो यह पैसाब देख दीजिए देखो पुष यह समझनी थी कि इतने आक्रमान हुए बारत के सायद विश्म में सबसे ज़्यादा बारत में फिर आज में हमारे संस्कति जिंदा है जिसे हुआ है के संपफ और ने प्रतियेक हिंदुस्तानी अपने दिल में जो सणातन और राश्क्रपधी प्रेय में माध्यम मनते हुए सणातनी बचाता है और विस्वास्कति बचाता है केलास मंदीर को तोडने को कफी प्रयास किया गया लेकिन नहीं तूट पैया बिलकूल कहीं गई जब लोग कहते ह这 stand मंदीरि पत्थ्रों से बना है लेकिन हमारी आस्ता है हम प्रान मंदीर को मानते हैं कि उठीषरा करते हैं तब मिश्चित वुप से अंदर प्राणों का प्रवेश होता है और जब हम कभी भी हमारी जीवन में अच्छे हाई बूरे दि होते है तब मिश्चित जाकर इसलिए इस बाहरा सिंग जी की कारी काल में पूरा वीचव में कहीं इतने मंदीर घाकुरजी के मंदिर हर योनChat कि हर मुहले में पांट 20 मंदीर मिल जाएंगे हनुमान जी के और हमारे ठाकुरजी के इस बीचते के शवर्यापते हैं क्रश्ण के मंदीर होना स्वाववक रूप है और उसका परिणाम है जहां जाते हम मंदिर है सब्सक्राइब निश्चित रुप से आस्ता के अंदर होता है जहां सबी आस्ता हैं कहीं हनुमान जी में हो सकती है किसी की राम भगवान में प्रश्ण भगवान में सब्सक्राइब निश्चित रुप से हमारी परंपरा जुड़ाव अमीर जो काम है और सब्सक्राइब करते जाता है तमाम अलग से और विखराव से छटा से सतरंगी से हमारे दिल में सुरोबार होता है और निश्यूरुप फागन मौईला हो ली है तो उसका लोग उससार नो उस जंग से बनाया जाता है भारत माता की लाल बगत सिंग जिसने हस्ते हस्ते परांतिया और अमर शहीद उनके साथ आज जैन्दी भी है पिल्कुल उन लोगों ने जब पता चला कि सिर्फ अहिंसा के माध्यम से में आज़दी मिली है लेकिन ऐसे अहसंग की लोग है जिसे बगत सिंग जी बोबाल कम उम में यह लोग साथ रहे थे और युवां की फोस्त तैयार की उस माध्यम से सिर्फ कहने से नहीं है जिन लोगों के परिवारें बलीदार हुए बलीदान का आधार पर आज में यह सवतंतरा प्राप्त हुई है यह सिर्फ चर्का चलान से आज ज्यादी प्राप्त नहीं पदम विश्कार समानित कर रही वारत रतीकी समाहत कर दे मैसं निश्री रूप से हम हमारी सब्सक्राप्त झाये राम।